Welcome to exam Tak. आज है 3 नवंबर और 3 नवंबर 2021 के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। मॉर्निंग की सबसे बेस्ट क्लास होती है daily current affairs and statistics GK को इम्प्रूव करने के लिए। आज हम लोग जो है कोप 26 के बारे में मैं आपको बताऊंगा। Oxford word of the year घोषित हो चुका है, वो कौन सा वर्ड है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। सो बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण वीडियो होता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये फर्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। हाल ही में जो है डेयरी सहकार स्कीम कहाँ से शुरू हुई? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है डेयरी सहकार स्कीम। ये स्कीम क्या है पहले तो ये सुन लीजिए। जो डेयरी उत्पादों से संबंधित जुड़े हुए किसान हैं, जैसे पशुपालन से संबंधित है, ठीक है ना, तो उन सब की जो है इनकम को डबल करना। वैसे किसानों की इनकम को डबल करने का टारगेट है 2022, तो अगला साल ही टारगेट है। ये target exam point of view से याद रखना, बाकी इनकम डबल होगी ये नहीं होगी इसकी कोई गारंटी नहीं है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो ये जो है पशुपालन जो करते हैं, जो फार्मर्स हैं, जो इस इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं, डेयरी इंडस्ट्री से, उनके लिए जो है आय को दोगुने करने के लिए बहुत सारे इसमें अलग अलग तरह की जो है स्कीम्स शामिल है। और ये अभी इसकी शुरुआत किसने की है, तो होम मिनिस्टर और अभी प्रेजेंट टाइम में सहकारिता मंत्री भी कौन है, तो सहकारिता मंत्री भी है अमित शाह। तो अमित शाह ने इसकी शुरुआत की है। एंड इसकी शुरुआत कहाँ से की है, ये की है आणंद से। आणंद आपको पता होना चाहिए ये कहाँ पर है, गुजरात में। एंड यहाँ पर जो है अमूल की फैक्ट्री है, आपको पता होगा अमूल, तो अमूल की फैक्ट्री जो है आणंद में ही है। तो वहाँ से इसकी शुरुआत की है डेयरी सहकार स्कीम की। बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना। सहकारिता मंत्रालय जो है ना, इसका गठन कब किया गया? सहकारिता मंत्रालय का गठन किया गया था 2021 के जुलाई महीने में। लेकिन आपको याद रखना अभी जो है आणंद गुजरात में ये डेयरी सहकार स्कीम की शुरुआत हुई है। अच्छा, इसके अलावा डेयरी हो गया या फिर पशुपालन हो गया, इनका जो अलग मंत्रालय है उसके मंत्री कौन है, तो डेयरी पशुपालन मंत्री जो है वो है पुरुषोत्तम रूपाला। वो भी उनका नाम याद रखना पुरुषोत्तम रूपाला है। सहकारिता मंत्री अमित शाह, जिन्होंने अभी इसकी शुरुआत की है। अच्छा, गुजरात की बात आ चुकी है आणंद, तो यहाँ पर कैपिटल क्या मिलेगी, गांधीनगर, जहाँ पर अगले साल Defence एक्सपो होने वाला है। साथ में आपको जो है अहमदाबाद की नई आईपीएल टीम मिलेगी। साबरमती के किनारे दोनों ही सिटी स्थित है। साथ में जो सूरत सिटी है, इंपॉर्टेंट सिटी, ये है तापी रिवर के किनारे। द्वारका जो है यहाँ का, वो अगर बात किए गोमती रिवर के किनारे स्थित है। वडोदरा जो है वो है विश्वामित्री रिवर के किनारे। एंड भरूच जो सिटी है वो किसके हैं, नर्मदा के किनारे। तो गुजरात के ये पाँच छः छः सिटी हैं जिनकी नदियों के किनारे जो है लोकेशन पूछी जाती है। अच्छा, एक फेमस वर्ल्ड हेरिटेज साइट है रानी की वाव, वो आपको याद रखना कहाँ पर है, गुजरात पाटन में। एंड एक और भारत की जो चालीसवीं यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट कौन सी है, तो चालीसवीं जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है वो अगर बात की जाए वो है लोथल, जो कि हड़प्पा सभ्यता का स्थल है और गुजरात में स्थित है लोथल, आपको याद रखना। इसके अलावा भारत की फोर्टी फिफ्थ फोर्टी सिक्स जो है, मतलब जो है रिसेंट में चार नई रामसर साइट जो घोषित हुई थी, दो तो हरियाणा में थी सुल्तानपुर एंड एक और थी, एंड दो गुजरात में भी थी। इन सब पे मैंने अलग से आर्टिकल लिखा हुआ है रामसर साइट पे, आप लोग गूगल पे जाना, EXAM TAK सर्च कर लेना, ठीक है। हमारे चैनल का नाम ही है EXAM TAK, वो सर्च कर लेना, exam tak Hindi dot com मिल जाएगी। वहाँ पर आपको जो सर्च का बटन दिखता है वहाँ पर जाकर आप लोग जो है सर्च कर लेना रामसर साइट, रामसर स्थल, कुछ भी आपको मिल जाएगी पोस्ट, और पढ़ लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये सब हो गया। सीएम कौन है? भूपेंद्र पटेल सीएम है यहाँ पर। एंड आचार्य देवव्रत जो है वो है राज्यपाल प्रेजेंट टाइम है, ये आपको याद रखना है। यहाँ पर अगर बात किया वन एट थ्री जो है ये मिलेगी असेंबली की सीटें, साथ में अगर बात किया ट्वेंटी सिक्स लोकसभा की सीटें, ग्यारह है राज्यसभा की सीटें। तो ये सभी आपको गुजरात के बारे में रिसेंट में याद रखना। सबसे बड़ी कोस्ट लाइन जो है ये है गुजरात की। ये आप लोग देख पाएंगे अमित शाह बीच में है एंड इन्होंने अभी शुरुआत की है। अगर बात की जाए ये डेयरी सहकार की, यहाँ पर अगर बात किया आपको ऊपर दिख रहा हो एनसीडीसी, तो एनसीडीसी क्या है? नेशनल कॉरपोरेशन, एक सेकेंड आप लोग रुक जाइए, नेशनल कॉरपोरेशन डेयरी कॉरपोरेशन, इस तरह का जो है डेयरी से संबंधित ये भी एक जो है ऑर्गेनाइजेशन है जिसके तत्वाधान में ये शुरुआत हुई है। नेक्स्ट अगर बात करें सेकंड क्वेश्चन की, सेकंड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अलग अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाएगा और कंफ्यूज करेगा आपको। Oxford English word of the year 2021 किसे घोषित किया है? हिंदी वर्ड नहीं है, यह है इंग्लिश वर्ड, अभी हिंदी वर्ड भी कुछ दिन बाद शायद घोषित हो जाएगा। सो ऑक्सफोर्ड द्वारा पहले तो अलग अलग जो है यूनिवर्सिटी, अलग अलग जो डिक्शनरी जो थी वो भी वर्ड को घोषित करती है, तो याद रखना एक तो ऑक्सफोर्ड का और इंग्लिश का, ये दोनों कॉम्बिनेशन मिल जाए 2021 में, तो साथ में आपको वैक्स बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। वैक्स को जो है 2021 Oxford English word of the year घोषित किया है। वैक्स का क्या मतलब है? वैक्स एक जो है अगर बात की जाए, एक सेकेंड, लेटिन शब्द है जो है वेका से लिया गया, जिसका अर्थ होता है काउ, गाय। लेकिन अभी रिसेंट में आपको पता होगा वैक्सीन के कारण जो है इसका बहुत शॉर्ट में यूज होता है। फुल नेम क्या है? वैक्सीन, लेकिन इसका यूज वैक्स के रूप में जो है शॉर्ट में बहुत ज़्यादा हुआ है 2021 में because of COVID nineteen vaccination. So इस कारण से वैक्स जो है इस वर्ड को मतलब अगर बात की जाए तो 2021 English word of the year घोषित किया। तो इसका अगर बात की जाए सही से कि शब्द कहाँ से आया, तो ये शब्द आया वेका से, जिसका अर्थ होता है गाय या फिर काऊ, लेकिन इसका शॉर्ट रूप में वैक्सीनेशन टीकों के लिए भी उपयोग किया जाता है। सो इसलिए इसका उपयोग बहुत ज़्यादा हुआ है एंड इस कारण से इसको जो है Oxford English word of the year घोषित किया है। अच्छा, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी कहाँ पर है? काफ़ी सारे लोगों में कंफ्यूज होती है, यूएस में है या फिर यूके में है। तो ऑक्सफोर्ड यूके में है, ये आपको याद रखना, यूके में है एंड लगभग जो है 1006 के आसपास, मतलब बहुत ज़्यादा पुरानी यूनिवर्सिटी है।
वर्ल्ड की जो है ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटीज़ में से है। नालंदा है एक्चुअल में, बट अभी नालंदा जो है काम नहीं करती। हालांकि नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी से ये अभी भी काम करती है, लेकिन ये जो है ऑक्सफोर्ड जो है ना ये अभी भी एक प्रॉपर यूनिवर्सिटी की तरह काम करती है और वर्ल्ड की प्रतिष्ठित में जो जो है टॉप सूची में इसका नाम आता है। ये आप लोग देख पाएंगे पोस्टर हैं कि word of the year two two thousand twenty one is wax. Next है third one question. Third question भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हाल ही में जो है एलन डेविडसन जो है इनका निधन हो गया। ये किस देश के हैं? पूर्व क्रिकेटर हैं। ये है अगर बात करें ऑस्ट्रेलिया के, आपको याद रखना। अच्छा, एलन, इनके नाम से कुछ आपको याद आ रहा है क्या? एलन बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी, तो एलन बॉर्डर नाम के एक क्रिकेटर थे, वो अलग है, ठीक है। उनके नाम पे जो इंडिया ऑस्ट्रेलिया की टेस्ट क्रिकेट की सीरीज होती है एलन बॉर्डर ट्रॉफी, किससे संबंधित है? क्रिकेट से संबंधित, इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच में होती है। एलन अवार्ड भी दिया जाता है, ये इनके नाम पे दिया जाता है, जो कि ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर्स को दिया जाता है। लेकिन अभी रिसेंट में आपको याद रखना एलन डेविडसन का निधन हो गया। ये ऑस्ट्रेलिया के अगर बात किए गेंदबाज थे, ऑलराउंडर के रूप में खेलते थे। बस आपको इतना याद रखना किस देश के हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पूछेंगे क्रिकेटर थे किस देश के हैं, तो ये एलन डेविडसन है। काफ़ी बुजुर्ग हो चुके थे अभी तो, तो इनकी अभी जो है डेथ हो गई है। नाइनटीन फिफ्टी सिक्सटी के आसपास में खेलते थे। नेक्स्ट अगर बात किया फोर्थ क्वेश्चन की, हाल ही में जो किस Bank ने एनपीसीआई के साथ साझेदारी करके जो सशस्त्र बल के कर्मी हमारे, जो अगर बात की Indian air force, army, navy के जो हमारे आ, आ, सिपाही हैं, उनके लिए जो है वीर क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया। ये वीर क्रेडिट कार्ड मतलब जो है वीर नाम से होगा एंड ये होगा क्रेडिट कार्ड। तो ये अभी किसने लॉन्च किया है? ये क्या है? कोटक महिंद्रा Bank ने। सो वीर क्रेडिट कार्ड से संबंधित कौन सा Bank है? ये है कोटक महिंद्रा Bank. किसके साथ साझेदारी किया? जाहिर सी बात है एनपीसीआई। एनपीसीआई रिजर्व Bank की ही एक ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम करती है, जिसका फुल फॉर्म सुन लीजिए, national payment corporation of India. बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी अगर बात की जो ई रुपये, जो ई रूपी लॉन्च हुआ था ना, वो भी अगर बात की एनपीसीआई नहीं लॉन्च किया था। सो इसलिए एनपीसीआई का नाम बहुत जगह आपको मिलेगा इन द बैंकिंग फाइनेंशियल में। तो एनपीसीआई के फुल फॉर्म क्या है? National payment corporation of India. इसकी स्थापना हुई थी इन द 2008, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर्स मिलेंगे। सो एनपीसीआई के बारे में याद रखना। एंड कोटक महिंद्रा Bank ने जो है एनपीसीआई के साथ मिलकर अभी जो है वीर क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है, थोड़ा सा याद रखना है। कोटक महिंद्रा Bank के बारे में जान लीजिए, 2003 में होती है इसकी स्थापना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 1994 में दो बैंकों की स्थापना हुई थी, एक तो Bank ऑफ बड़ौदा एंड एक होता है एचडीएफसी Bank, ये दो याद रखना। अगर बात करें यूको Bank की 1943 में, इसी तरह से अगर बात की जाए पीएनबी की, पंजाब नेशनल Bank की, इसकी तो 1894 के आसपास हुई थी। एंड एसबीआई की याद रखना है 1995 में, मतलब 1955 में, ठीक है, मतलब एसबीआई का जो है राष्ट्रीयकरण हुआ था, बाकी इसकी स्थापना काफ़ी पहले हुई थी। आरबीआई की 1935 में, लेकिन कोटक महिंद्रा Bank की 2003 में हुई थी। बैंकों के हेडक्वार्टर्स, स्थापना, ये सब याद रखना है। वैसे मैं अब इन पे बहुत जल्दी जो है EXAM TAK की वेबसाइट पर आर्टिकल लिख दूंगा। हेडक्वार्टर्स का मिलेगा मुंबई महाराष्ट्र। उदय कोटक जो है एट प्रेजेंट टाइम इसके एमडी एंड सीईओ है। आइए पैसे को सरल बनाएं, ये जो है इसकी टैगलाइन है, ये आपको याद रखना है। मेक मनी सिंपल, ये इसकी शॉर्ट में टैगलाइन, थोड़ी सी बैंकों की टैगलाइन भी कई बार एग्जाम में पूछी जाती है। नेक्स्ट है पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में किसने एक ज्ञान ऐप है कंसल्ट, तो कंसल्ट ऐप जो है किसने लॉन्च किया है, ये क्या है, नितिन गडकरी साहब ने लॉन्च। नितिन गडकरी कौन है, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री है प्रेजेंट टाइम में। उन्होंने जो है इस कंसल्ट ऐप को लॉन्च किया। कंसल्ट ऐप में क्या होगा, ये नॉलेज, स्किल, साथ में अगर बात करें इनोवेशन, इन सबको बढ़ावा देने के लिए अगर बात करें एंटरप्रेन्योर, इन सभी स्किल को जो है बढ़ावा देने के लिए स्टूडेंट्स होंगे, साथ में जो एक्सपर्ट हैं वो होंगे, तो वहाँ पर जो है डायरेक्ट उनसे कॉल पर बात कर सकते हैं। उनका जो ब्लॉग होगा इस ऐप के माध्यम से उनकी जो है स्टोरीज पढ़ सकते हैं। तो ये एक तरह से नॉलेज का ऐप है कंसल्ट, जिसको अभी रिसेंट में लॉन्च किया नितिन गडकरी साहब ने, तो इसलिए थोड़ा सा याद रखना है। केंद्रीय मंत्री है नितिन गडकरी, नागपुर से आते हैं, ठीक है ना। इनका जो है जो बड़े बड़े नेता होते हैं ना, उनका थोड़ा सा आपको क्षेत्र भी याद रखना होता है। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं क्वेश्चन की इनका लोकसभा क्षेत्र कौन सा है। जैसे अमित शाह का कौन सा है, गांधीनगर है। राजनाथ सिंह जी का कौन सा है, तो राजनाथ सिंह जी का आपको मिलेगा अगर बात करें लखनऊ। एंड नरेंद्र मोदी जी का कौन सा है, तो वाराणसी है। इसी तरह से अगर बात की है राहुल गांधी का कौन सा है, तो राहुल गांधी का आपको मिलेगा वायनाड। इसी तरह से अमेठी में ये हार गए, तो अमेठी में कौन बनी थी, स्मृति ईरानी बनी थी। इन सभी बड़े बड़े नेताओं का जो है लोकसभा क्षेत्र आपको याद रखना है, स्पेशली कैबिनेट मंत्री और जो बड़े जो विपक्ष के नेता हैं उनका थोड़ा सा आपको याद रखना होता है, ताकि आपको ये नॉलेज के लिए अगर आप लोग एक दो बार देख लेंगे तो ये आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है छठा क्वेश्चन, हाल ही में किस शताब्दी एक्सप्रेस को आईएमएस प्रमाण पत्र मिला है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो आईएसओ सर्टिफिकेट है वो अलग है, ये आईएमएस है। आईएमएस क्या है, इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है। इसका प्रमाण पत्र अभी जो है चेन्नई मैसूर चेन्नई जो है अगर बात किया ये शताब्दी एक्सप्रेस है जिसको अभी दिया गया है। ये अगर बात किया साउथ रेलवे रीजन की, मतलब ये जो है पहली रेलवे जिसको ये आईएमएस सर्टिफिकेट मिला है, और भारत की ओवरऑल भी सेकेंड ही है। पहली कौन सी है अभी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर जो है इसके बारे में पहले सुन लीजिए। चेन्नई मैसूर चेन्नई शताब्दी एक्सप्रेस जो है उसको आईएमएस प्रमाण पत्र मिला है, दक्षिण रेलवे की पहली ट्रेन बन चुकी है। ये क्यों मिला है? आईएमएस मतलब इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट सिस्टम, मतलब अगर बात की जाए सबको जो इंटीग्रेटेड है एंड मैनेजमेंट सिस्टम, इसमें जो है रख रखाव सही है, पर्यावरण के अनुकूल जो है ये सब कुछ हो रहा है, संसाधनों का उपयोग एंड यात्रियों की सुविधा और सुरक्षा को जो है ध्यान में रखते हुए इस ट्रेन को ये आईएमएस सर्टिफिकेट दिया है। सबसे पहली ट्रेन किसको दिया गया? तो ये जो हबीबगंज हजरत निजामुद्दीन, दिल्ली से हबीबगंज भोपाल, ये जो है एक्सप्रेस थी जिसको ये दिया गया है। एंड ये अगर बात की जाए ये कौन सी थी, लेकिन पहली शताब्दी एक्सप्रेस, ये शताब्दी एक्सप्रेस नहीं थी, तो पहली शताब्दी एक्सप्रेस बन चुकी है चेन्नई मैसूर चेन्नई को, जिसको ये आईएमएस सर्टिफिकेट मिला है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है सातवां क्वेश्चन। सातवां क्वेश्चन है कोप 26 कहाँ पर आयोजित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है कोप 26 अभी हो रहा है चर्चा में। जिस तरह से मैंने जी ट्वेंटी पर एक अलग से सेपरेट वीडियो बनाया, अब आप लोग आने वाले कभी भी टाइम में जब रिवीजन करना चाहेंगे तो डायरेक्ट वही वीडियो देखेंगे। 2.0 चैनल पर हमारे जो है वो चैनल पर वीडियो है, जहाँ पर जाकर आप लोग देख पाएंगे आसानी से। तो इसी तरह से मैं सोच रहा हूँ कोप 26 बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी सारे लोगों के मन में कन्फ्यूजन भी है इसके बारे में कि क्यों होते हैं, कब से स्टार्ट होते हैं, मतलब क्या कुछ इनका जो है महत्व है एंड इनसे क्या कुछ अच्छा निकल कर आता है और क्या ये हर साल होते हैं। तो ये सब जानकारी के लिए मैं जो है एक डेडिकेटेडली वीडियो बनाना चाहता हूँ। आज उसकी मैं पीडीएफ तैयार कर लूँगा, कल मैं पीडीएफ नहीं बना पाया तो आज उसकी पीडीएफ एंड कल आपको वीडियो मिल जाएगी, मतलब कल जो है सुबह 10 बजे के बाद में आपको कभी भी वीडियो मिल जाएगी। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी कोप 26 पर। ये कहाँ पर हुआ है? अभी ग्लासगो में हुआ है। शॉर्ट में मैं आपको बता दूँ, ग्लासगो में हुआ है। वर्ल्ड के बड़े बड़े 100 से भी ज़्यादा देशों ने जो है यहाँ पर आए हैं। और भारत ने क्या टारगेट रखा 2070 तक जीरो नेट कार्बन एमिशन, यानी कि 2070 तक जो है भारत का कार्बन उत्सर्जन जो है ना ये जीरो हो जाएगा। मतलब ऐसा नहीं कि भारत कार्बन उत्पादित नहीं करेगा, जितना उत्पादित करेगा उतना ही जो है सोख भी लेगा, वो उतनी कैपेसिटी भी जो है बिल्डअप कर लेगा। तो इसमें बहुत साल लगने वाले, इसलिए आपको याद रखना है। तो ये आपको याद रखना कोप 26 के बारे में। अभी कहाँ पर हुआ है? ग्लासगो में हुआ है। ग्लासगो कहाँ है? स्कॉटलैंड में, यूके का ये एक देश है। आपको पता होना चाहिए यूके में कितने देश हैं, ये सब मैं आपको उस वीडियो में बताऊंगा, काफ़ी डिटेल में हम लोग जानेंगे। हालांकि डिटेल इन द सेंस की 8 से 10 मिनट का मैं शॉर्ट एंड स्वीट वीडियो बनाऊंगा पूरे कोप 26 और कोप जो है सम्मेलन वगैरह इन सब पे वीडियो बनाऊंगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना कि किसको वीडियो चाहिए, 2.0 पे आएगी। अब नेक्स्ट अगर बात की जाए आठवां क्वेश्चन है, आज का लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गंगा उत्सव का पांचवा संस्करण, ये जो अगर बात की जाए इसका उद्घाटन किसने किया है? गजेंद्र सिंह शेखावत, जो जल शक्ति मंत्री हैं भारत के वर्तमान में, उन्होंने इसकी शुरुआत की है। ये गंगा उत्सव क्या है इसके बारे में आपको जानकारी मैं दे देता हूँ। गंगा नदी एक्चुअल में जो है 2008 में जो है इसको राष्ट्रीय नदी के रूप में घोषित किया गया था। इस नदी के बारे में और भी अन्य नदियों के भी महत्व को बढ़ाने के लिए जो है ये गंगा उत्सव शुरू किया है।
एक से चार नवंबर तक ये जो है एक तरह से वर्चुअल कार्यक्रम के दौरान इसकी शुरुआत की है। तो ये आपको याद रखना। पहले तो जल शक्ति मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत हैं। अच्छा, ये जो है ना गंगा रिवर, ये इसकी लेंथ कितनी है? ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव। नदियों पर भी अलग से वीडियो आएगा। तो पच्चीस पच्चीस किलोमीटर जो इसकी लेंथ है, पांच स्टेट से जाती हैं ये गंगा नदी भारत में। कौन से हैं? यूके हैं, फिर Uttar Pradesh, UK in the sense की उत्तराखंड है। भारत में यूके बोले तो उत्तराखंड है, वर्ल्ड लेवल पर यूके बोले तो यूनाइटेड किंगडम है। यूपी यहाँ पर उत्तर प्रदेश है, थर्ड आपको बिहार मिलेगा, फोर्थ आपको झारखंड मिलेगा। झारखंड में थोड़ी सी ये जाती हैं रिवर, बट जाती जरूर है। एंड फिर वेस्ट बंगाल है। तो ये पांच स्टेट से जो है गंगा रिवर जाती हैं, आपको याद रखना थोड़ा सा। सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में ही बहती हैं, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल भी काफ़ी है गंगा के क्षेत्र में, तो ये थोड़ा सा आपको याद रखना है। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे ये कार्यक्रम था जिसमें केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने इसकी शुरुआत की है। ये थे आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब आपसे मैं पूछूंगा कल का क्वेश्चन, पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स में कौन सा स्टेट जो है टॉप पर है, बड़े राज्यों की श्रेणी में, छोटे राज्यों की श्रेणी में, सबको बताना है। काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता होता है या वो जो है रिकॉल नहीं कर पाते। मैं ऑप्शन दे देता हूँ यहाँ पर। ऑप्शन वन है केरला, ठीक है। सेकंड नंबर पर आपको मिलेगा तमिलनाडु एंड थर्ड नंबर पर आपको मिलेगा अगर बात करें सिक्किम, फोर्थ पे मिलेगा अगर बात करें पुडुचेरी। तो अब आप लोग लिख लीजिए कमेंट बॉक्स में, बिल्कुल मैंने चार ऑप्शन दे दिए हैं, केरला, तमिलनाडु, सिक्किम एंड पुडुचेरी। ये चार ऑप्शन है, जरूर से कमेंट कीजिएगा एंड इस वीडियो को शेयर जरूर से कीजिए। जय हिंद, जय भारत।